हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे Khichdi. आप एक बार इस तरह मेरी तरह Khichdi बनाकर देखना, बहुत अच्छी बनती है। ये हमने कुकर में एक कड़छी देसी घी लिया और एक कड़छी ही हम रिफाइंड लेंगे। अगर हम अकेला देसी घी लेंगे तो वो जल जाएगा। इसे थोड़ा गर्म करके हम इसमें ग्रेटेड जिंजर डालेंगे। ये कितनी क्वांटिटी में डालना है ये टोटली आप पर डिपेंड करता है। चॉप्ड गार्लिक मत ऐड, सॉरी जिंजर ऐड मत करना। जो हम ग्रेटेड जिंजर ऐड करेंगे ये Khichdi में पूरी तरह से मशी हो जाएगा, तो बच्चों को पता नहीं चलेगा कि हमने इसमें जिंजर ऐड किया है। इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए हम कुक करेंगे। और बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि हमारे जिंजर जल ना जाए। ये देखिए हमारी जिंजर थोड़ी कुक हो गई है, तो अब हम इसमें स्लाइस्ड अनियन डालेंगे। ये भी टोटली आप पर डिपेंड करता है, आप जितनी क्वांटिटी में डालना चाहें। जीरा और salt according to taste add करेंगे और इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएँगे। हमें प्याज को कुक नहीं करना है, जस्ट हमें सौते करना है। इसका प्याज का कलर हम चेंज नहीं करेंगे। उतने में हम ये देखते हैं, ये दाल और चावल हमने, ये मैंने एक कटोरी दाल और एक कटोरी चावल अच्छे से धोकर इन्हें चार कटोरी पानी, सॉरी आठ कटोरी पानी में डिप किया था आधे घंटे पहले। और अब हम इसे अपने यही पानी और दाल और राइस को अपने कुकर में ऐड करेंगे और इसे एक बार मिक्स करके कुकर को बंद करके दो सीटी आने तक हम इसे कुक करेंगे। दो सीटी आने के बाद हमने फ्लेम ऑफ कर दी, लेकिन हम स्टीम नहीं निकालेंगे। स्टीम निकलने के बाद हम अब कुकर को खोलेंगे और इसे एक बार मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप Khichdi की कंसिस्टेंसी इतनी थिक चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ा पानी ऐड किया और इसे एक बॉयल आने तक हम फिर से कुक करेंगे। और इस स्टेज पर हम अपनी Khichdi में नमक और मिर्ची को टेस्ट कर लेंगे। अगर आपको कम लगे तो आप और ऐड कर सकते हैं।
मुझे इसमें नमक और मिर्ची थोड़ा कम लगा तो मैं दोनों चीज़ें फिर से ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे एक बॉयल आने तक कुक करेंगे। आप एक बार इस तरह खिचड़ी को ट्राई करके देखना, ये बीमारों वाली खिचड़ी बिल्कुल भी नहीं बनती, बहुत यम्मी खिचड़ी बनती है। देखिए, बॉयल आने के बाद अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसकी प्लेटिंग करेंगे। उसके लिए हमने प्लेट में खिचड़ी डाली और इसके ऊपर जो हमारे आम के अचार का ऑयल और मसाला होता है वो डालेंगे और इसके साथ आम का अचार सर्व करेंगे और ये हमारी खिचड़ी रेडी है। Please do try this recipe.